हाई दोस्तों आपके लिए आनदर वीडियो लेकर आऊ जो कि कल का ट्रेडिक सेशन होगा 9 अक्टमबर के लिए तो कल के ट्रेडिक सेशन में निफ्टी और बैंक निफ्टी के कॉन सेल इंपोर्टर रहेंगे किस तरह से आप पूं ट्रेड कर सकते इस वीडियो में देखने हो एक लिए तो चलिए आज एक विखली एक्सपाहर हो अक्टमबर के दिन कस तरह से आज मॉवें तो यह जानें गब और किस तरह से आज जैसे की दिन सकते हैं जिस्टी से से देख रहा हुटा अब ऐक स्पाइट का दिन था तो अच्छा का सा market gap gap open उपन होके है कि उपर की तरफ सबस्केंड कर रहा है मतलब ऊपर की तरफ ही रैली कर रा है तो आज एक अच्छा उपर की तरफ से क्वाली का प्रेसर आया लेकिन मार्केट ने जो क्लोजिंग दी वह भी एक पॉजिटिव क्लोजिंग दी तो देखते कि कल के ट्रेडिंग सेशन के लिए कौन से लिए इंपोर्ट है जैसी कि अपने कल भी देखा था आज मार्केट अगर गैप अब होता है तो क्या को स्टैटेशी करना है उसको मुमेंटम देखके उसको ट्रेड करने का है तो इससाब से कल भी अगर कौन से अगर कल मार्केट फ्लैट ओपन होता है गाप डान होता है तो किस तरह से अपने कर सकते कौन से लिए इंपार्ट है इस विड़ों में देखने वाले है तो चले-पहले जो ऑप्शन चेन अनलिसिस है तो करते है ताकि देखते है कहाँ पर कॉल राटर सबसे आदा है कि किस सबसे आप उनका सपोर्ड रेस्टरंस देखने को मिल रहा ऑप्शन चेन पर तो जो अब आज की एकस्पारी 15 ओक्टमबर की है तो उस ओक्टमबर की एकस्पारी है 15 और नेक्स्ट वीकली तो उसका आपन 17800 के अभव निफ्टी ने लेखेंग डिया अगर कॉल राइटर्स देखेंगे तो 11,00988 कि लेवल पर सबसे ज़्यादा कॉल रेटरस दी नेक्स्ट को मिल है लेकिन निची कि तरफ अगर देखें तो निची कि तरफ जो सुपर्ट नेकल का रहा है 11,800 का लेवल आत st यहां ऐन फेड काट चले को देखने से बाइक सबना है यहां पर कि des ! पाइक सब्सक्राइब और लिढ़नों ! का support option chain के सबसे आपको देखने को मिला इसलिए बैंक निफ्टी के चार्ट पर चलते और यहां पर यहां पर गड़ा उससे टाइम बिता है और उसके बाद एक अच्छा कासा उपर की तरफ जाने की कोश्च के लेकिन 11008 पर जो कॉल रेटर से उसके ऊपर नहीं गया लेकिन इ प्रेशर आए तो उसने जो वहां पर जो ओपनिंग किया था जहां से ओपन हो था उसके भी नीचे जाया उस गया और यहां पर गया और यह अच्छा कासा उपर की तरफ आगे यहां पर क्लोजिंग दिया तो देख सकते मार्केट में जो प्रॉफिट बुकिंग आई जैसे यहां पर एक रैली दिया तो अगर निफ्ट्यू का अगर स्ट्रॉंग होना है तो 11,900 के अब जब निकलता है एक अच्छी कासी मुमेंटम लेकिन नीचे की तरफ अगर मुमेंटम देना है कि जो अपनको निकल के आ रहा है सपोट 11,775 जब इसकी नीचे जाना चलो गए त किस तरह से उपन आते हैं उसकी हिसाब से तो जो यह लेवल है मैंने बता है लेवल देखिए 11,000 643 11,600 नीचे की तरफ सपोट है और यहां से अगर सेल करना है तो 11,775 तो यहां से अपने नीचे की तरफ वीक हो सकते लेकिन यहां पर अगर सफ्टेंड किया तो यहां पर द सबसे देखना पड़ेगा और उसके बाद में अपको ड्रेड लेना परिके मार्केट लाए मर्के में किस तरह से work करता है तो अगर आपने मरे टेलीग्राम चार्ण नेंगे तो उसका लिक में डिस्क्रिप्षं बॉक्स में दिया है ताकि टेलीग्राम चार्ण को जो जाइ नाइंटी वन पे तो 23 के अब एक कच्चा से क्लोजिंग दिया तो एक पर उसका उपसेंचन आनलसी की सब्सक्राइब्स देखते कि अगली जो एक्स ऑक्षेंच निल इस एक्सपार आने वाली है तो वहाँ पर कहाँ पर किस तरह से सब्सक्राइब तो यहां पर देखेंगे सब्सक्राइब करना चालू करता है तो अच्छा-कासा बिक्वाली का प्रेशर हंड्रेट या 150 पॉंट के तरफ अगर सब्सक्राइब अगर सब्सक्राइब करता है तो अच्छा-कासा चार्ट पर चलते हैं यहां पर देख सकते हैं यहां पर यह पर चार्ट लाएगा और जैसे मैं आपको पहले बात हैं जो इंपार्ट अन्स अगर मैंगनिफ्टी को डाउन होना है तो जो तो इसके नीचे जब जाना चाल गया तो फुर्स टार्ट अपन को आ सकता है एट फिफिटी के लेगर उसके बाद में एक सब्सक्राइब उसके भी नीचे जाता है तो एक ट्वेंटी टू थाउजन फैनरी के लेवल तक आ सकता है तो पहला जैसे कि आज यहां से ग्याप उसने फिल किया क्या फिल के के यहां पर क्लोजिंग दी अगर कल इस लेवल के नीचे आते तो एक अच्छा कासा डाउंट्रेंड देखने को अगर इसको स्ट्रॉंग मतलब उपर की तरफ जाना है तो जो आज का हाई इसके अब आउन निकलता है तो एक अच्छा कासा अप इस तरह से वहां पर करते है उसी सबसे अपन उस पर मतलब कह सकती है वैलिड लेवल या इस तरह सी हाप पर सपोर्ट ले रहा है रेजिस्टर अगर आपको मेरा यूड़े चलेगी तो इस चैनल को सब्स्राइब किजिए बैल आकां को प्रेस किजिए ताकि इस तरह की और प्रूड़े में आपके लिए लाता रहूँ चले ठैक्ट